ॐ नमः सिद्धेभ्यः। नमो अरहन्ताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आयरियाणं, नमो वज्झायाणं, नमो लोये सवसाहुनं। नमः समयसाराय स्वानुभूत्या चकासते चित्स्वभावाय भावाय सर्वभावान्तरच्छिदे। दृष्टि का विषय मुख पृष्ठ पर जो लिखा हुआ छंद है उसका पाठ करते हैं। द्रव्य से सामान्य है और नित्य है जो काल से अभेद है जो क्षेत्र से और एक है जो भाव से अखंड है द्रव्य क्षेत्र से हर काल एवं भाव से। द्रव दृष्टि कर इसमें रमूं नित मैं स्वयं ही चाव से। स्वचतुष्टयभूत द्रव्य मात्र की सत्ता, पदार्थ मात्र की सत्ता, द्रव्य क्षेत्र काल भाव अखंड सत्ता, अखंडता में द्रव्य की, क्षेत्र की, काल की और भाव की। 270 नंबर के कलश के बाद समयसार ग्रंथाधिराज में जो एक मार्मिक अंश आया है, एक दो बार अपन ने याद भी किया है और इस काव्य में उसी का भावानुवाद है। न द्रव्येन खंडयामि, न क्षेत्रेन खंडयामि, न कालेन खंडयामि और न भावेन खंडयामि। द्रव्यार्थिक नय से और पर्यायार्थिक नय से, दोनों नयों की अपेक्षा से द्रव्यार्थिक से सामान्य द्रव्य, द्रव्य वाला फैक्टर, द्रव्यार्थिक नय से द्रव्य क्षेत्र काल भाव में द्रव्य वाला फैक्टर सामान्य, बराबर। द्रव्यार्थिक से क्षेत्र वाला फैक्टर अभेद, द्रव्य क्षेत्र काल भाव विजुअलाइजेशन करना, लिख के रखना, द्रव्यार्थिक नहीं, पर्यायार्थिक नहीं, द्रव्य क्षेत्र काल भाव, चारों में क्या उनके होंगे? बराबर। द्रव्यार्थिक नय से द्रव्य सामान्य, द्रव्यार्थिक नय से द्रव्य क्षेत्र की अपेक्षा से अभेद, बराबर, और काल की अपेक्षा से नित्य, भाव की अपेक्षा से एक, बराबर। अब पर्यायार्थिक नय के चार बोल, पर्यायार्थिक नय से सामान्य के सामने आएगा विशेष, क्षेत्र के सामने अभेद के सामने क्या आएगा भेद, काल के सामने क्या आएगा अनित्य के सामने अनित्य, और भाव के सामने अनेक। तो अब इन दोनों को अपन बोलेंगे सामान्य विशेषात्मक, बराबर, अभेद भेदात्मक, लेकिन वो मुख सुख के लिए भी जैसे अपन भेदा भेदात्मक बोलते हैं, लेकिन उसमें भेद वाला फैक्टर पर्यायार्थिक नय का विषय, अभेद वाला फैक्टर द्रव्यार्थिक नय का विषय। नित्यानित्यात्मक, तो नित्य वाला द्रव्यार्थिक नय में जाएगा और अनित्य है वो पर्यायार्थिक। भाव और भाव से मतलब भाव वाला फैक्टर जो है द्रव्य क्षेत्र काल भाव, भाव उसमें एक और अनेक, एकानेकात्मक। द्रव्यार्थिक नय से एक, पर्यायार्थिक नय से अनेक, तो एक से तो बड़ा तो अनेक हैं, लेकिन वहाँ अखंडता वाली बात है ना। तो ये द्रव्य क्षेत्र काल भाव, इसका बहुत अद्भुत वैभव द्रव्यार्थिक और पर्यायार्थिक दोनों से। और मूल बात ये कहने में आ रही है, द्रव्य क्षेत्र और काल भाव से होता खंडित कभी नहीं। बात समझ में आ रही है? अच्छा, मैं एक थोड़ा सा अजीबो गरीब ऐसा कहना चाहूँगा शब्द का प्रयोग कि मैं खंड खंड रूप नहीं हूँ। समझ लीजिए मैं खंड खंड रूप हूँ, ये तो खंडता का ही एक स्वरूप हो गया, बराबर। लेकिन मैं अखंड हूँ, मैं अखंड हूँ, मैं अखंड हूँ, मैं अखंड हूँ। पदम जी भाई साहब, ये क्या है? मैं अखंड हूँ, मैं अखंड हूँ, मैं अखंड हूँ, ऐसे विकल्पों की धारा, विचार धारा, चिंतन धारा, ये क्या है? ये वो अखंड है कि खंड है, ये कह रहा हूँ। हाँ, मतलब खंडभूत विकल्पों की धारा की अखंडता है वो, बराबर। हाँ, स्वरूप स्वभाव भाव का जो अनुभव है वो अलग वस्तु है। देखिए छठी गाथा, पेज नंबर 22 पृष्ठ है इसमें। कल हम आप लोगों ने काफ़ी कुछ प्रकरण सारा मूल टीका के आधार से पूरा करके हमने पूरे भावार्थ के आधार से भी चर्चा संपन्न की है, पूरी हुई है। अब एक अंश यहाँ से मैं पढ़ता हूँ, देखिए आप।
और फिर सातवीं गाथा के साथ हम आप लोग इस प्रकरण की संधि बिठाएँगे। देखिए, पेज नंबर बाईस है, नीचे से देखिए आप। यह उस ज्ञायक भाव रूप द्रव्य स्वभाव की बात है, जो अनादि अनंत नित्य उद्योत रूप है, यह स्वयं सिद्ध है, किसी से उत्पन्न नहीं हुआ है, अतः अनादि सत्ता स्वरूप है, इसका कभी नाश नहीं होगा। यह अनंत है, क्षण क्षण में विनाश को प्राप्त नहीं होता, इसलिए नित्य उद्योत रूप है और ज्ञानियों के नित्य अनुभव में आता है, गुप्त नहीं है, प्रगट है, अतः प्रकाशमान ज्योति है। देखिए, नित्य उद्योतमान के संदर्भ में क्या क्या लिया? ज्ञानियों के नित्य अनुभव में आता है। टीका का अंश याद समझ में आ रहा है आप लोगों को? पर द्रव्यों से भिन्न उपासने में आता हुआ वह शुद्ध है। ये जो विशेषण आया था ना, अब वो अनुभव तो ज्ञानियों के ही आता है, उसकी बात चल रही है। गुप्त नहीं है। देखिए, अव्यक्त वाले जो छह बोल है ना, उनमें ये बात समझने जैसे हैं। गुरुदेव सर के प्रवचन में एक बहुत बढ़िया बात आती है कि पहला जो बोल है अव्यक्त वाला, उसमें है षड द्रव्यमय लोक हैं, ये व्यक्त हैं, और षड द्रव्यमय लोक से भिन्न भगवान आत्मा कैसा है? अव्यक्त है। छह द्रव्यमय लोक व्यक्त हैं और आत्मा कैसा है तो अव्यक्त है। तो कई व्याख्यानों में, कई प्रवचनों में, कई बार गुरुदेव ने एक बात कही, मतलब छह द्रव्यमय लोक जो हैं वो व्यक्त हैं, प्रगट हैं, और आत्म स्वभाव जो है वो गुप्त हैं, अव्यक्त हैं, अप्रगट। और गुरुदेव श्री कई बार बोलते हैं, सच में देखो ना तो आत्मा ही व्यक्त है, अव्यक्त स्वभाव ही सच में व्यक्त हैं, बाकी की व्यक्ति व्यक्तता से हमें क्या लेना देना। बात समझ में आ रही है? तो एक बात समझने जैसी है। यहाँ देखिए, गुप्त नहीं है, कहा ना मैं, स्वसंवेदनमयी प्रकाश शक्ति की बात जो आई थी सुबह अपने, वो गुप्त रह ही नहीं सकता है। वो स्वसंवेदनमयी, वो बिल्कुल प्रकाशित हैं, स्वयं प्रकाशित हैं, स्वयं सिद्ध हैं, ऐसा प्रगट हैं, अतः प्रकाशमान ज्योति हैं, प्रदीपवत वाली बात, ठीक है। ऐसा यह भगवान आत्मा। अब सुनो आप कितनी बढ़िया बात, ये है समयसार। मैं स्वयं ही हूं। बात समझ में आ रही है? मतलब ये कोई थर्ड पर्सन की बात नहीं है, ये कोई तृतीय पुरुष अन्य जीव की बात नहीं है, बल्कि मैं स्वयं ही हूं।
जैसे एक सौ चौपन नंबर की जो गाथा चल रही ना, स्वरूप अस्तित्व वाली बात, बराबर? मैं ऐसा हूँ, ये जीव वाली बात अपनी बात करी, और फिर अचेतन द्रव्य उसका भी अपना कैसा स्वरूप अस्तित्व है। बार बार अपनी नज़र उस गाथा की टीका की अंतिम अंश के ऊपर जाना चाहिए। गया था आप लोगों का, किसी का देखा था आप लोगों ने, क्या लिखा उसमें? इसीलिए मुझे मोह नहीं है। स्वपर विभाग वाली गाथा है ना, मोह के नाश वाली गाथा है कि नहीं? त्रिधा द्रव्य को जो जाने वो मोह रहित होता है, मूल गाथा है ना, तो वो वाली बात टीका में तो आनी चाहिए ना, तो अंत में वो वाक्य आया उसमें, इसलिए मैं मोह रहित हूँ। मतलब मतलब निर्ममत्व भाव की, अथवा और थोड़ी सी बात करें, पर से परम उदासीनता को प्रकाशित करने वाली गाथा है। परम निर्ममत्व की सिद्धि वाली वो गाथा और वो प्रकरण है। और सरल शब्दों में कहें, वीतरागता की पोषक ही जिनवाणी कहलाती। तो वही बात आ गई ना। सर्वप्रथम दुख दूर करने के लिए क्या लिखा है टोडरमल जी साहब ने? आपा पर का ज्ञान होना चाहिए। प्रयोजनभूत और अप्रयोजनभूत उस पदार्थ में, उस प्रकरण में लिया। तो आपा पर का श्रद्धान होना चाहिए, आपा पर का ज्ञान होना चाहिए। ऐसे ऐसे स्लोगन टाइप के जो वाक्य हैं मोक्षा प्रकाशक आदि में, ख्याल में रहे तो अपन उसकी समन्वय दृष्टि से सोच सकते हैं। तो देखिए, ऐसा यह भगवान आत्मा मैं स्वयं ही हूँ। दूसरी ढाल छड़ाला के अंतर्गत पहला छंद और पहला शब्द क्या है? ऐसे। मैंने केवल शब्द पूछा आप लोगों से, लिखा ना, ऐसे लिखा ना। अब ऐसे, अब फिर प्रति प्रश्न करिए कैसे, तो पूरी की पूरी पहली ढाल क्या कहा, समझ में आ रहा है कुछ? हाँ, कुछ विजुअलाइजेशन हो रहा है आप लोगों के सामने? हाँ, कि ऐसे, फिर वो मिथ्या दृग ज्ञान चरण वश भ्रमत भरत दुख जन्म, लेकिन वहां खड़े रहो और पूछो कैसे, फिर वो तहते चय थावर तनु धरे, लेकिन आई बात कहां से? जे त्रिभुवन में जीवन, तो पूरी की पूरी लंबी यात्रा। अब इतनी सी तो पहली ढाल, लेकिन अनंत काल की अनंती दुखमयी यात्रा का वृत्तांत, उससे बढ़िया और प्रवास निबंध क्या हो सकता है?
बराबर? उससे बढ़िया और यात्रा वृत्तांत क्या हो सकता है? लेकिन वो ऐसे शब्द कितना मतलब बिल्कुल आप सोच नहीं सकते। हम लोगों ने सर्वार्थ सिद्धि का स्वाध्याय इस टाइप से किया था कि एक सूत्र की टीका हुई और फिर आगे के सूत्र की जो वो उत्थानिका बनाते हैं, वो आगे पीछे अनुसंधान लेकर के बनाते हैं। ऐसा लगता है जैसे बिल्कुल पहली सूत्र की उत्थानिका वाले अंश से लेकर के अंत तक, अंतिम सूत्र तक की जो टीका बिल्कुल अनुबद्ध है, संबद्ध है एक दूसरों के साथ। इस रूप से ऐसा यह भगवान आत्मा मैं स्वयं ही हूँ। तो वहाँ देखिए है है वाली भाषा है, अनंत है, बराबर, और उद्योत रूप है, स्वयं सिद्ध है, है वाली भाषा थी ना उसमें, ऊपर जो अर्थ पढ़ा अपन ने। अब नीचे तुरंत क्या लिखा, मैं स्वयं ही हूँ। सुना आप लोगों के गुरुदेव श्री की एक बहुत रोमांचकारी बात बताऊं, बहुत आनंद आएगा आपको। गुजराती में जो होता है ना, जैसे अपन हिंदी भाषी हैं, कन्नड़ भाषी हैं, मराठी भाषी हैं, तो स्वाभाविक है अन्य भाषा का ग्रामर, उनकी गुत्थियों का हमें ज़रा सा मतलब सूक्ष्म भाव भाषण नहीं हो पाता है। जैसे गुरुदेव श्री भी कहा करते थे कि भाई कि हिंदी में है लगाओ तो हिंदी થઈ જાય અને ગુજરાતીમાં છે लगाओ तो गुजराती થઈ જાય। तो लेकिन मैं थोड़ी बारीक सूक्ष्मता वाली बात कह रहा हूँ कि छे जो हैं वो एक सर्वसामान्य अंतिम क्रियापद हैं। जैसे छ द्रव्य छे, तमे आत्मा छो, ऐसा आप आत्मा है ऐसा कहना, अथवा आप तुम आत्मा हो, बराबर। ऐसे छे का भी प्रयोग, छो का भी प्रयोग। और दूसरी बात, हूँ भगवान आत्मा छू, खुद की बात आई। अब सुनना, बहुत सुंदर बात कह रहा हूं मैं कि हूँ छू બાકી બધું છે। क्या कहा? हूँ छू બાકી બધું છે। अब देखो फर्क हो गया ना, मैं हूं और बाकी है, बाकी सब है, ठीक है। और गुरुदेव सिंह मालूम क्या बोलते हैं, छे माँ छू छू नहीं। क्या कहा? <laughs> छे माँ छू छू नहीं, અને छू माँ छे छे नहीं, छे माँ छे छे, छू माँ छू छू। कुछ समझ में आया आप लोगों को? मतलब है मैं, मैं नहीं हूं, और मैं हूं उसमें वो है, वो है नहीं। दूसरा सारी दुनिया की बात नहीं, वही वाली बात कल जो मैंने कही थी, एक और राम और दूसरी ओर ये ये भेद विज्ञान की कला है, बहुत चलती है वहाँ हमारे वहाँ की सभा में <laughs> गुजरातियों में, मतलब कई बार उसको बहुत लड़ाते हैं। मतलब सच बात है, अपन इस भाषा में कब तक सम, समझते रहेंगे छो द्रव्य छे, आत्मा छे, भगवान आत्मा छे, ज्ञान छे, दर्शन छे, ज्ञान है, दर्शन है, आत्मा है। अच्छा किसका? मुमुक्षुओं का।
हमारा अपना नहीं। तो जब तक वह हूँ, जैसे आज कहा था ना कि आई इज़ एवर कैपिटल, और मैं के ही अर्थ में, आत्मा के ही अर्थ में आता है, बराबर। प्रवचन सार की कक्षा में जो बात आई थी, इसलिए मूल बात ली, मैं स्वयं ही हूँ, यह किसी अन्य की बात नहीं है। होगी तो होगी, है भी सही। सारा आगम ही कहता है कि ये सभी जीव ऐसे हैं, बराबर। अपने ही आत्मा की बात, देखो सम्यक एकांत वाली भाषा, अपने ही आत्मा की बात है, अपने ही आत्म स्वभाव की बात है, प्रमत्त और अप्रमत्त दशाओं से पार। देखो आप बिल्कुल कितना सुंदर, प्रमत्त और अप्रमत्त दशाओं से पार, इसका अर्थ हुआ पर्यायार्थिक नय से, अशुद्ध निश्चय नय से वो पर्याय अपनी जगह हैं, लेकिन मैं तो उनसे पर्यायों से पार देख ले आप स्वयं भगवान। ये वाली बात है। आओ रे आओ ज्ञाना नंद की डगरिया, ये ये कला है। मतलब अपनी भक्तियों में भी, अपनी स्तुतियों में भी, अपने भजनों में भी ऐसा लगता है जैसे समयसार आदि की गाथाएँ मानो वहाँ आ करके अपनी प्राण प्रतिष्ठा खुद कर रही होवे। तो प्रमत्त और अप्रमत्त दशाओं से पार यह त्रिकाली ध्रुव ज्ञायक भाव मैं ही हूँ, बराबर। इसमें ही अपनापन स्थापित होने का नाम सम्यक दर्शन है। अतः यही दृष्टि का विषय है, यही ध्यान का ध्येय है। मैंने पहली ही कक्षा में बात कही थी आपसे, श्रद्धा का श्रद्धेय, ज्ञान का ज्ञेय, ध्यान का ध्येय, आराधना का आराध्य, बराबर। तो इसमें ही लीन होने का नाम ध्यान है। इसमें ही लगातार अंतर्मुहूर्त तक लीन रहने से केवल ज्ञान और अनंत अतीन्द्रिय आनंद की प्राप्ति होती है। मुक्ति मार्ग का मूल आधार यही ज्ञायक भाव है। द्रव्य दृष्टि प्रकाश जो है ना, सोगानी जी साहब की बात, उसमें बहुत बढ़िया बात आती है। सारे जिनागम का कोई की फैक्टर है, क्या कहा उन्होंने, उस शब्द का प्रयोग किया है। समग्र जिनागम का, द्वादशांग का कोई की फैक्टर है तो ज्ञायक भाव है।
और उस ज्ञायक भाव की तरफ दृष्टि करना ये उसका सार है। बस ये समग्र जिनागम का सार हमें समझ में आना चाहिए। मैं हूँ सिद्ध परमात्मा, मैं हूँ आत्म राम, मैं ही ज्ञाता ज्ञेय को चेतन मेरो नाम। गुरुकुल में हम लोग पढ़ते थे सब सारे, बाहुबली गुरुकुल में तो यत्र तत्र सर्वत्र ये सब लिखे हुए छंद हैं। मोही बांधत कर्म को निर्मोही छुट जाए, ताते गाढ़ प्रयत्न से निर्ममता उपजाए। ये तो रत्तो बंधति कम्मम वाली गाथा है, उसका ही भावानुवाद है। मुक्ति मार्ग का मूल आधार यही ज्ञायक भाव है। देखिए, ज्ञायक भाव के आधार से ही तो साधक दशा है, उसी के आधार से ही तो साध्य दशा है। अरहंत सिद्धाचार्य पाठक सब आत्मा की अवस्थाएं आत्मा ही।
आत्मा ही है शरण।
दो गाथाएं हैं ना, सम्यक सुदर्शन, बोलो, आचरण।
संभव आचरण सब आत्मा की अवस्थाएँ आत्मा ही है शरण।
कोई बताएंगे कौन सी गाथाएं कौन से शास्त्र की? 104 और 105 मोक्ष पाहो। बहुत सुंदर गाथाएं हैं। वह वही आदाहु में शरणम, हम्म, इसलिए आत्मा ही है शरण। दादा की एक बहुत सुंदर रचना है जो विदेश की यात्राओं का यात्रा वृत्तांत, उस संकलन का नाम ही है आत्मा ही है शरण। मुक्ति मार्ग का मूल आधार यही ज्ञायक भाव है, अतः यही एकमात्र परम उपादेय है। अभी बात चले परम शुद्ध निश्चय नहीं का विषय बोल रहे थे, हाँ, अंतिम क्षणों में जो बात आ रही थी, एकमात्र परम उपादेय है। यह परिणामी ज्ञायक भाव अन्य द्रव्यों और उनके भावों से भिन्न उपासित होता हुआ शुद्ध कहलाता है। पर पदार्थों और उनके भावों से भिन्न होने के कारण यद्यपि यह ज्ञायक भाव सदा शुद्ध ही है, यह है तो सही वस्तु स्वरूप में, तथापि जब तक यह ज्ञायक भाव अपने श्रद्धा ज्ञान चारित्र का विषय नहीं बनता। देखिए वहां स्वरूप अस्तित्व के संदर्भ में द्रव्य गुण पर्याय उत्पाद व्यय और द्रव्य, इनकी अपेक्षा से वहां बात कही, और यहाँ क्या कह रहे हैं, श्रद्धा ज्ञान चारित्र का विषय नहीं बनता। वहाँ वस्तु व्यवस्था की अपेक्षा से है, यहाँ दृष्टि प्रधान। ये, ये दृष्टि का विषय है, ये दृष्टि प्रधान ही है। समयसार ग्रंथ ही स्वयं दृष्टि प्रधान है। अरे सैंतालीस शक्तियों के भी सारे प्रमेय जो हैं वे भी सारे के सारे दृष्टि प्रधान हैं। सैंतालीस शक्तियां दृष्टि प्रधान और सैंतालीस नए ज्ञान प्रधान। क्या कहा? सैतालीस शक्तियाँ दृष्टि प्रधान और सैतालीस नए ज्ञान प्रधान, जो प्रवचन सार के परिशिष्ट में आते हैं। अनुभूति में नहीं आता कि जब तक श्रद्धा ज्ञान चारित्र का विषय नहीं बनता, अनुभूति में नहीं आता, तब तक उसके शुद्ध होने का लाभ पर्याय में प्राप्त नहीं होता। आज भाई साहब ने सत्रहवीं और अठारहवीं गाथा, अरे आबाल सभी गोपाल, इसको याद करते हुए कहा था ना, ज्ञान की प्रतिपल उठे तरंग झांकता उसमें। फिर इसके बाद वाली जो बात कही थी, किंतु पर सत्ता में, बस ये फिर आगे पूरी की पूरी, जिसे कह सकते हैं अपन प्रवचन सार की भाषा में, समस्त विद्या का मूल मनुष्य व्यवहार, आसमान जाति मनुष्य व्यवहार को अपने छाती से लगा करके बैठा है। मैं सुखी दुखी मैं रंग कराओ। मतलब आप देखो ये ये सारी की सारी जो है <laughs> डेस्टिनेशंस कैसे गजब के हैं। संधि मिटाना हमें आनी चाहिए बराबर। मैं मूर्ख, उसमें आता है मैं पंडित भी शब्द है, प्र, प्रवीण शब्द है, प्रवीण, मैं प्रवीण। हाँ बोलो वो, अच्छा उसका संदर्भ क्या है? मैं सुखी दुखी मैं रंग कराओ, उसका संदर्भ जीव और अजीव तत्व संबंधी भूल। अच्छा जीव और अजीव तत्व संबंधी भूल अग्रहित मिथ्यात्व की ग्रहित मिथ्यात्व? अग्रहित। तो अग्रहित मिथ्या दर्शन से संबंधित प्रकरण है। मैंने मिथ्यात्व बोला, मिथ्यात्व मिथ्या दर्शन के अर्थ में भी आता है। मिथ्या ज्ञान और मिथ्या चरित्र, वो तो है ही उसका। आप सभी प्रबुद्ध, हाँ, <laughs> सन्निष्ठ ज्ञानोपासक हैं, इसलिए तत्काल समझते हैं, पकड़ते हैं, बड़ा अच्छा लगता है। अभय जी भाई साहब भी ये अभिप्राय दे रहे थे हमारे अभी साथ में उमापति भाई साहब जो मद्रास से आए हुए हैं चेन्नई से, अभी कुछ क्षण पहले मेरी बात हो रही थी उनसे कि सब मतलब जैसे भाई साहब ने पूछा था परीक्षा मुख आदि के बारे में, सब बच्चियां बोल रही थी, आप लोग बोल रहे थे, मतलब एक सामने वालों का जो रिस्पांस आता है ना पॉजिटिव, तो सामने वालों को ख्याल में आता है, नहीं तो फिर क्या होता है मालूम, जैसे भैंस के सामने, हाँ तो ऐसा होता है, फिर वो मज़ा नहीं आता है। गुरुदेव श्री मालूम क्या बोलते थे, बहुत सुंदर बात कहते, भाई आ તો કેવડીની કોલેજ છે। क्या कहा? <laughs> આ તો કેવડીની કોલેજ છે। જેમ કોલેજમાં ભણતા પહેલા બીજું બધું ભણતર કરવું પડે, પછી તો કોલેજનું ભણતર સમજાય। ऐसा बोलते हैं गुजराती में। <laughs> मतलब कॉलेज में, मतलब ग्रेजुएशन जब करते हैं कॉलेज में, उससे पहले महाविद्यालय और उससे पहले कनिष्ठ विद्यालय, <laughs> उससे पहले higher high school, higher primary, कुछ पढ़ाई लिखाई कर कर तो आना पड़ता है। हाँ? बात समझ में आ रही है? अच्छा, अपन निमित्त उपादान की भाषा में क्या कहें कि तत्समय की योग्यता से कार्य होगा जब कार्य होगा, लेकिन अनंतर पूर्व क्षणवर्ती पर्याय, उसका भी कोई चमत्कार, बराबर पूर्व चर हेतु के रूप में होता ही है। तो ये इसका आनंद भी तभी है। इससे पहले हम आप लोग काफ़ी कुछ पढ़ाई, अभ्यास सब करते हैं, इसलिए निरंतर द्रव्य संग्रह है, छड़ाला है, तत्वार्थ सूत्र है, इनका निधिध्यासन, पठन, पाठन, श्रवण, चिंतन, मनन, ये सब होना ही होना चाहिए। बराबर? चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो कहते हैं, तब तक उसके शुद्ध होने का लाभ, देखो शुद्ध है तो सही, लेकिन शुद्ध होने का लाभ पर्याय में प्राप्त नहीं होता। आत्मा में अतीन्द्रिय आनंद की कणिका नहीं जगती, मिथ्यात्व ग्रंथि का भेद नहीं होता। वही वाली बात, मोह नहीं छूटता, मोह दूर नहीं होता है। अतः यहाँ यह कहा गया है कि वह पर भावों से भिन्न उपासित होता हुआ शुद्ध कहलाता। याद रखिए, परीक्षा में आपको यदि ऐसा पूछा जाए ना कि पर पर भावों से भिन्न उपासित होता हुआ इसका तात्पर्य सिद्ध कीजिए, मैं पेपर फोड़ नहीं रहा हूं, मैं कह रहा हूं आप लोगों से कि ये है उसका पूरा का पूरा अंत, उसकी अंतरात्मा ये है इसमें जो लिखा है। अब देखिए आगे आएगा एक कथन कि छठी गाथा में पर्यायों से पार कहा, अब सातवीं गाथा में कह रहे हैं पर्यायों से तो पार है ही, लेकिन ऐसा भ्रम नहीं पालना चाहिए कि हम ज्ञान, दर्शन, सुख, चारित्र, वीर्य आदि गुण भेदों को नचाते रहें तो अभेद आत्मा नाच उठे, ऐसा नहीं है। जिस प्रकार पर्याय भेदों को छोड़ा दृष्टि में से, उसी प्रकार गुण भेदों को भी दृष्टि में से छोड़ना ही छोड़ना है। क्योंकि नयों के दो प्रकार, कौन कौन से? द्रव्यार्थिक और, थोड़ा सोच के बोलना आप लोग, हाँ, जल्दी मत करना, जवाब आ जाए बहुत अच्छी बात है, स्वागत है। द्रव्यार्थिक का विषय तो द्रव्य है, पर्यायार्थिक नय का विषय, मैं ऑप्शन देता हूं आपको, पर्यायार्थिक नय का विषय पर्याय ही मात्र है कि गुण भी हैं, बराबर। भेद सो पर्याय, अभेद सो द्रव्य, भेद सो व्यवहार, पर्याय अभेद सो द्रव्य। तो गुण भेद भी और पर्याय भेद की तरह, पर्याय भेद तो भेद है ही, पर्याय भेद तो व्यवहार है ही, लेकिन गुण भेद भी व्यवहार ही है। इसलिए पर्यायार्थिक नय पर्याय को जान ले, वो गुण भेदों को भी जान ले, तो पर्यायार्थिक के ही विषय में वो आते हैं गुण भेद भी। इसलिए पर्याय तो पर्यायार्थिक नय का विषय है ही, लेकिन गुण भेद भी याद रखना, गुण भेद किसके विषय हैं? पर्यायार्थिक नय के। इसलिए कोई तीसरे नय की कोई आवश्यकता नहीं है। गुण भेद, भेद वाली भाषा, भेदा भेदात्मक, वो वाला प्रकरण अब यहाँ प्रारंभ होता है। अगली गाथा में आचार्य देव ज्ञान दर्शन चारित्र गुणों के भेद को भी, देखो ज्ञान दर्शन चारित्र गुणों के भेद को भी कहा ना, भी, यहाँ भी का प्रयोग क्यों किया गया? क्योंकि वो छठी गाथा से संधि जोड़ो, क्योंकि यहाँ प्रमत्त नहीं है और अप्रमत्त नहीं, ये तो कहा ही है। तो दर्श, ज्ञान दर्शन चारित्र गुणों के भेद को भी व्यवहार उत्पादक होने से अशुद्धि बताकर निषेध करने वाले हैं। क्योंकि सुनना, बोल्ड टाइपिंग है इसमें बहुत बढ़िया। अनुभव के काल में गुण भेद भी नजर नहीं आता, क्योंकि अभेद की अनुभूति में वो भेद हो अपने घर में हो, अपनी अवान्तर सत्ता में हो, बराबर अपने स्वरूप अस्तित्व में हो, लेकिन मेरा जो अंतरंग में अभी अनुभव चल रहा है अभेद का, उसमें तो नहीं है। अनुभव के काल में ज्ञायक भाव जैसा नजर आता है, परम शुद्ध निश्चय नय का विषयभूत वही ज्ञायक भाव शुद्ध कहलाता है। एक बहुत सुंदर अपूर्व समाधान आज प्रवचन सार की कक्षा में हम आप लोगों ने सुनी थी कि द्रव्य क्षेत्र काल भाव वाल चार चतुष्टयों में द्रव्यांश उसको भी द्रव्य कहते हैं, उन चारों के समुच्चय स्वरूप को भी द्रव्य कहते हैं, द्रव्यार्थिक नय का विषय भी तो द्रव्य है और परम शुद्ध निश्चय नय का विषय भी तो द्रव्य है। लेकिन कहाँ किसे कहा गया, किस अपेक्षा से समझना चाहिए। मैं जो है ना ये वाला प्रकरण परम शुद्ध निश्चय नय का, देखिए सुनना थोड़ा ध्यान से, जो मेरे माइंड में जो विषय चल रहा है, परसों ये मध्यान्ह में अंतिम कक्षा होगी, परसों की बात कर रहा हूँ मैं, 27 तारीख की। उस दिन उसमें एक नए रहस्य का एक बहुत मार्मिक प्रकरण है, वो अंतिम कक्षा में मैं आपको ये परम शुद्ध निश्चय नय से संबंधित है, बिल्कुल निचोड़ है, सार है, दोनों गाथाओं से संबंधित, बराबर। ये दो सौ पचपन, छप्पन, सत्तावन ऐसा कुछ पेज नंबर है, बहुत बढ़िया प्रकरण है, वो समापन के रूप में उसमें अपन लोग लेंगे। परम शुद्ध निश्चय नय का विषयभूत वही ज्ञायक भाव शुद्ध कहलाता है। यह स्पष्ट करना भी उक्त कथन का मूल प्रयोजन। यहाँ ये विषय पूरा हुआ। अब यहाँ प्रश्न उपस्थित होता है कि पर के साथ ज्ञेय ज्ञायक संबंध भी जब व्यवहार होने से अशुद्धि का जनक है, बाद में बात करते थोड़ा सा लेते हैं अपन विषय। देखिए, ज्ञेय ज्ञायक संबंध भी जब व्यवहार होने से अशुद्धि का जनक है। मैं एक 200 नंबर की गाथा, प्रवचन सार की टीका, आचार्य जयसेन देव की टीका में एक बात आती है, संवेदनशील भी है और गंभीर भी है, विचक्षणता से उसे दिमाग में रखने जैसे अविरल। इस प्रमेय को आप अपने चित्त में रखना, बाकी भी सभी विद्यार्थी मित्रों से मैं कह रहा हूँ, लेकिन मैं जब समय आएगा तब मैं कहूँगा, वो अभी नहीं खोलूँगा, उस पिटारे को मैं अभी खोलना नहीं चाहता हूँ, जो इस संदर्भ में भी मुझे याद आ रही बात, लेकिन उसको मैं लूँगा यहाँ पक्का, बराबर, ये वाली बात। पर के साथ ज्ञेय ज्ञायक संबंध भी जब व्यवहार होने से अशुद्धि का जनक है, तब तो विकल्पोत्पादक गुण भेद भी व्यवहार होने से अशुद्धि का ही जनक होगा। संबंध वाली बात है, गुण भेद रूप, बराबर। ऐसी स्थिति में आत्मा में ज्ञान है, दर्शन है, चारित्र है, ऐसा कहना भी क्या असत्यार्थ होगा? ये पूर्व पक्ष के रूप में बात को उठाई है। वे तुमने पर के साथ ज्ञेय ज्ञायक संबंध वाली बात को व्यवहार होने से ये अशुद्धि का जनक कहा, तो विकल्पोत्पादक गुण भेद, कितना सुंदर शब्द है सामासिक, विकल्प को उत्पन्न करने वाला, बराबर। जैसे कहते हैं ना कि म्लेच्छ को म्लेच्छ की भाषा में समझानी पड़ती है। क्या कौन समझाने वाला कौन है? आर्य है ना, वो ब्राह्मण स्वस्ति कहा, बराबर। स्वस्ति मतलब क्या होता है? तेरा अविनाशी कल्याण। न जाने गुरुदेव श्री ने कहां से यह अर्थ निकाला गजब का। स्वस्ति एटले भाई स्व अस्ति, क्या बोला? भाई तू छे, वो ब्राह्मण ही कह रहा है तू है, तो तू है सुना तो समझ गया मैं हूं। क्या कहा ब्राह्मण ने? कहा कि तू है भाई, तू है, ये वो कह रहा है स्वस्ति मतलब तेरा अविनाशी कल्याण हो, स्व अस्ति। बात समझ में आ रही है? हाँ, स्वस्ति। जैसे वो सुद्रव्य क्षेत्र काल भाव वाले में आए थे ना, तो सु, तू सम्यक रूप से अखंड अबाधित, तू बिल्कुल जैसे वचनामृत की भाषा में कहे जाग तो जीव उभो छे क्या जाए, जरूर तने प्राप्त था। वो परम जागृत स्वभाव भाव तो है ही, वो कहीं जाता नहीं है। अरे ये वो पर्याय में नहीं आता, ये कहीं केवल ज्ञान में जाए, ये कहीं पर्याय में जाए, ये कहीं पर में जाए, ऐसा ऐसा उसका अर्थ किया है। अरे उभो छे, वो खड़ा है, उसका अर्थ गुरुदेव ने किया ध्रुव छे, वो ज्ञायक स्वभाव भाव वो तो बिल्कुल अडिग अचल खड़ा ही है, है वो बस।
है उसे तू समझ तो धन्य हो। अधन्यता तो अनादि की है ही, बराबर? तो ये विकल्पोत्पादक गुणभेद भी व्यवहार होने से अशुद्धि का ही जनक होगा। इसलिए रागी को राग होने से भेदों की भाषा से भेद का पक्ष हो सकता है, इसलिए अभेद आत्मा को समझाने के लिए भेदों का आश्रय लिया जाता है और उसे कहा जाता है, हम भाषा भेदों की ज़रूर हम कहेंगे, लेकिन तुम्हें तो अभेद स्वभाव को लेकर के खड़ा होना ठीक है? इसी प्रश्न के उत्तर में सातवीं गाथा का तो गुण गुण है या नहीं, गुण भेद है या नहीं, है तो किस अपेक्षा से, नहीं है तो किस अपेक्षा से। देखिए गाथा पढ़ते हैं। व्यवहारेणुवदिसदि णाणिस चरित दंसणं णाणं णविणाणं णचरितं णदंसणं जाणगो शुद्धो द्रग ज्ञान चारित जीव के हैं।
यह कहा व्यवहार से ना ज्ञान दर्शन चरण ज्ञायक शुद्ध है परमार्थ से।
इस गाथा की टीका के अंत में बहुत सुंदर वाक्य हैं। रत्नत्रयों की पूरी भाषा लेते हुए एक शुद्ध ज्ञायक ही है। ये अंतिम इसका सार है, एक शुद्ध ज्ञायक ही है। अब समग्र टीका अपन पढ़ते हैं, देखिए। इस ज्ञायक भाव के बंध पर्याय के निमित्त से अशुद्धता होती है। बराबर? प्रमत्त प्रमत्त अवस्था आदि इत्यादि के संदर्भ में बात कह रहे हैं। यह बात तो दूर ही रहो। क्या कहा? बंध पर्याय के निमित्त से अशुद्धता होती है, यह बात तो दूर ही रहो। ये पूरा ऐसा डायलॉग लेना। इसके तो दर्शन ज्ञान चारित्र भी नहीं है। देखो, परकृत अशुद्धि की बात तो दूर करी, लेकिन यहाँ कहते हैं अपने आप में अभेद में भी भेद करने रूप जो व्यवहार है, उस व्यवहार को भी यहाँ से निकाला, क्योंकि अनंत धर्मों वाले एक धर्मी में जो निष्णात नहीं है, ये वाला है वो पुरुषार्थ सिद्धि पहला, अबुदस्य बोधनार्थम, ये जो है ना, ये वाली बात है। बोधयंत्य मुनीश्वराः बोधयंत्य अभूतार्थम, ये वाली बात कि एक अनंत धर्मों वाले एक धर्मी में जो निष्णात नहीं है। अब निष्णात शब्द किस अलौकिक भाव के अर्थ में लिखा है, अपन सोच सकते हैं, विचार सकते हैं। ऐसे निकटवर्ती शिष्यों को जो निष्णात नहीं है, लेकिन वे निकटवर्ती शिष्य हैं।
सातवें अध्याय में कितने आभासियों की चर्चा आती है? मोक्ष प्रकाशक चार। तीन क्यों कहा? <laughs> चार चार बोले ना कोई। हाँ व्यवहाराभासी, निश्चयाभासी, उभयाभासी। अच्छा इन चारों में से चौथा वाला तो सम्यक दृष्टि है। सम्यक सन्मुख, लेकिन है वो उसे हम बोलते हैं एस एस एम डी, सम्यक सन्मुख मिथ्या दृष्टि। वो वाला एन एस एम डी, निश्चयाभासी मिथ्या दृष्टि। वी एस एम डी, व्यवहारावासी मिथ्या दृष्टि। और उभयावासी वाला यू एस एम डी। ऐसे हम लोग मतलब कोड वर्ड में जैसे परस्पर में कोई पूजा का पक्षपाती होवे, अरे ये तो यार वी एस एम डी है, समझता नहीं है कुछ भी, एक बार उसको ये प्रकरण <laughs> पढ़ना चाहिए। हाँ खैर, ऐसे निकटवर्ती शिष्यों को धर्मी को बताने वाले कितने ही धर्मों के द्वारा उपदेश करते हुए आचार्यों का यद्यपि धर्म और धर्मी का स्वभाव से अभेद है, तथापि नाम से भेद करके, अपन इसमें संज्ञा, संख्या, लक्षण, प्रयोजन, नाम मतलब संज्ञा है ना, तो वो सारी अपेक्षा अपन समझ सकते हैं। अभी तो केवल अपन टीका पढ़ रहे हैं, फिर दादा की जो विवक्षा है बहुत सुंदर स्पष्टीकरण है, वो लेंगे अपन आगे। व्यवहार मात्र से ही ऐसा उपदेश है कि ज्ञानी के दर्शन है, ज्ञान है, चारित्र है, किंतु परमार्थ से देखा जाए तो जैसे छठी गाथा में भी पर्याय निरूपण और द्रव्य निरूपण दो अपेक्षाएं थी ना, ऐसे यहाँ दो बातें ली हैं। वो व्यवहार मात्र से ही ऐसा उपदेश दिया जाता है, किंतु परमार्थ से देखा जाए तो अनंत पर्यायों को एक द्रव्य पी गया होने से जो एक है, ऐसे कुछ मिले हुए आस्वाद वाले अभेद एक स्वभावी, क्या कहा, अभेद एक स्वभावी तत्व का अनुभव करने वाले को, देखो वो अनंत धर्मों का जो एक धर्मी उसमें निष्णात नहीं है, ऐसा वाला शिष्य था, उस इसलिए उसको व्यवहार की तरफ से भेद की भाषा में समझाया। अब यहाँ कहते हैं ऐसा कि ऐसे कुछ मिले हुए आस्वाद वाले अभेद एक स्वभावी तत्व का अनुभव करने वाले को दर्शन भी नहीं है, ज्ञान भी नहीं है और चारित्र भी नहीं है, एक शुद्ध ज्ञायक ही है। सिद्ध भगवान की पूजा जो आदरणीय बाबूजी के द्वारा लिखी गई, अर्घ्य वाला छंद, तेरे विकीर्ण गुण सारे प्रभु मुक्ता मोदक से सघन हुए। दूसरी पंक्ति क्या है? अतएव रसास्वादन करते रे घनी भूति अनुभूति लिए। ये घनीभूति अनुभूति लिए वाला भाव है। कहने का तात्पर्य ये है, राग विकल्प आदि की भेद भूमिका जब तक है, चाहे वो समझने के हों, चाहे वो समझाने के हों, बराबर, तब वो उस अपेक्षा से जैसे हंत हस्तावलंब के रूप में उसकी स्थिति बनती है। बाकी तो अभेद स्वरूप, अभेद ज्ञायक स्वभाव भाव की अनुभूति की कक्षा में आए हुए जीव को न दर्शन है, न ज्ञान है, न चारित्र है। बाकी ज्ञात वो तो वो ही है जो छठी गाथा में कही है। इस प्रकार इन दोनों गाथाओं की अद्भुत संधि और दोनों गाथाओं का एक ही स्वर, दृष्टि का विषयभूत भगवान आत्मा एक ज्ञायक भाव मात्र है। वो उसको हम आप लोग इसी ढंग से आगे आदरणीय दादा ने टीका में और सुंदर सारा प्रकरण लिया है। कल और परसों दोनों दिन इस विषय को लेकर के हम आप लोग पूरा करेंगे। एक एक बातें आप लोग टीका में देखिएगा और परीक्षा का जो प्रारूप होगा वो कल हम आपको बताएंगे, बराबर। और आप लोग जैसे आदरणीय भाई साहब जी ने आज सूचना दी है, दो चार छः लोग आप लोग सुंदर प्रश्न वगैरह बनाइए, अपन लोग मिल बैठ करके सारा प्लानिंग करते हैं और सुंदर प्रश्न पत्र भी बनेगा, फिर आप लोग परीक्षा भी देंगे, सफल भी होंगे, सफलता की माला भी पहनाई जाएगी। हाँ, ओम नमः सिद्धेभ्यः।